हेलो फ्रेंड्स आपका हमारी यूटीब चैनल आपका हेल्थ गुरू में स्वागते दोस्तो आजकल नींद की तकलिप बहुत सारे लोगों को होने लगी है और इनका सबसे बड़ा कारण है स्ट्रेस लेवल आजकल की life इतनी fast हो गई है कि बहुत सारे लोग अपने सीर पे स्ट्रेस का भारी बोज लेके गुमते है और बहुत बार तो ऐसा होता है कि ओफिस का काम तो खतम हो जाता है पर घर आते समय भी ओफिस का कामकास का लोड अपने सीर पर ही लेके लोग आते और इनकी वज़ से बहुत सारे लोगों को नींद की तकलिफ होती है और दोस्तो रात को देर तक जगना और टीवी देखना, मोबाइल का यूज करना, कम्पुटर का यूज करना यह भी एक कारण है रात को नींद आपकी डिस्टफ होने का तो दोस्तो आज मैं आपको यह तकलिफ से छुटकारा पाने का बहुती आसान इलाज बताने वालो और दोस्तो कई बार नींद न आने की तकलिफ इतनी क्रोनिक हो जाती है कि बहुत बार लोगों को नींद आने के लिए मेडिसिंस भी लेने की ज़रूत परती है और आपको पता हिए कि यह मेडिसिंस की बहुत सारी साइड इफेक्स होती है और अगर आपको नींद अच्छी तरीके से नहीं आ रही है तो आपके सरील में बहुत सारे प्रोब्लम आना सुरू हो जाता है क्योंकि हम जब सो जाते हैं तभी हमारा सरीर पुरा आराम में होता है और उसी समय हमारे सरीर का जो भी वेरेंटर हुआ है पुरा दिन उनका रिपेरिंग काम होता है और हमारा सरीर दूसरा दिन फिर से रिफ्रेश्ट हो जाता है इसलिए अगर आपकी नींद अच्छी आ रह तो आज मैं आपको ऐसे तीन एक्यूप्रेशर पोइंट्स बताने हो लाओ कि धिन को अगर आप नियमित प्रेस करोगे तो दो से तीन दिन में आपकी नींद में काफी हद तक मुनाफ़ा होने लगेगा, काफी हद तक फायदा होने लगेगा, शुरूआत में पहले दिन आप आपको नींद में थोड़ा फायदा होगा, दूसरे दिन और ज्यादा फायदा होगा, और दो से तीन दिन में आपकी नींद गहरी होने लगेगी, तो दोस्तो यह तीन पोइंट बहुती आसान है, इनको बहुती आसानी से आप लोकेट कर सकते हो, और दबाना भी बहुती आसान है, तो दोस्तो पहले जान लेते हैं कि यह तीन पोइंट कौन से हैं, दोस्तो यह तीन पोइंट हमारे रीष्ट पे होते हैं, इनके लिए आपको अपने रीष्ट के जो आगे का भाग है, वह भाग में सबसे सेंटर वाला पोइंट हमारा पहला पोइंट है, दोस्तो लिटल फिंगर की साइड सेंटर पॉइंट के बाजू पर हमारा तीसरा पॉइंट हमें मिल जाएगा तो दूस्थो यह हो गए तीन पॉइंट यह तीनों पॉइंट को आपको अच्छी तरीके से दबाना है दो से पांच मीट के लिए आप दबा सकते हो इनको दबाने का एक तरीका है या तो फिर आप राउंड इस तरीके से दस बार एक डायरेक्शन में घुबा सकते हो फिर दस बार दूसरी डायरेक्शन में इनके बाद आपको पंप करना है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस इस तरीके से दबाना है छोड़ना है इनके बाद आपको थोड़ी देर के लिए यह point को दबा के रखना है इसी तरीके से दोस्तों आपको दूसरे point को भी clockwise, anti-clockwise फिर pump करना है फिर दबा के रखना है फिर छोड़ देना है इसी तरीके से तिसरे point को भी आपको clockwise, anti-clockwise फिर pumping और फिर continuous pressure इस तरीके से सभी point को आपको 2-5 मिन के लिए रात क लोगो सोने से पहले या तो फिर दूपेर के टाइम भी आप ओफिस से आ रहे हो आराम के लिए तभी यह पॉइट को आप दबा सकते हो तो जब भी आप यह पॉइट को दबाते हो तो हमारे शरी में क्या होता है हमारे सरी में जो भी stress level बड़ा हुआ है जो भी tension है वह आपका कम होने लगेगा आपका mind अच्छी तरीके से सांथ होने लगेगा और दोस्तो यह point दबाने से हमारा breathing भी normal होता है हमारी heart rate normal होने लगती है इसलिए यह point आपके मन को सांथ करता है आपके mind को अपने सरी को relax कर देता है और आपको अच्छी नीन लाने में फायदा करता है दोस्तो जबी भी आप यह point को दबा रहे होते तभी आपको deep breathing चालू रखना है आप अपनी आखे बंद करके भी deep breath कर सकते हो और अपनी आखे खुली भी रख सकते हो और अपने प्रान वायू पे आपको focus करना है तो आपको बहुती अच्छा फायदा मिल सकता है और दोस्तो यह point दबाने के बाद आपको प्राना यापकी एक तकनिक बहुती जानी मानी है अनुलोम विलोम वह आपको 10 round करना है आपको मैं बता दाओ किस तरीके से अनुलोम किया जाता है अनुलोम विलोम करने के लिए आपको अपने एक नासी का से स्वास लेना है फिर दूसरी नासी का से स्वास को छोड़ना है फिर जो छोड़े हुए स्वास वाली नासी का से आपको ब्रीद इन करना है फिर दूसरी नासी का से आपको स्वास छोड़ना है तो दोस्तो यह हो यह 10 राउन अनुलों विलों के खतम करने के बाद आपको फिर 10 बार डीब ब्रीध करना है और ब्रीधिन करते समय आपको अपने पेट को फुलाना है ब्रीध आउट करते समय आपको अपने पेट को अंदर खीचना है तो इस तरीके से एक्क्यू प्रेशर के बाद आपको यह सब्सक्राइब कर सकते हो यह वीडियो को लाइक कर सकते हो और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेर करिए ताकि सभी को फायदा मिल जाए थैंक यू फॉर वाचिंग वंदे मात्रम जहें